हाई आब्रीवान वलकम बैक्टरुमे चानल देखे हैं आज मैं बहुती खुप शुराथ बहुती इजी डीजाइन लेके आए हूँ ए डीजाइन आप किसी भी प्रोजेट पर डाल सकते हो स्वैटर लेडिश वैटर जेंज श्वैटर बेबी स्वैटर फ्रोक शाल किसी भी प्रोजेट पे डालिये बहुत ही सुन्दर बनके आएगा रोंग साइट पे इसे दिखता है ए डिजाइन जो शिक्स रोज का डिजाइन है इस डिजाइन को बनाने के लिए शिक्स मॉल्टिपल में फंदा लेना है प्लास टू प्लास टू करना होगा मॉल्टिपल आप शिक्स प्लास टू प्लास टू इसमें मैंने शिक्स मॉल्टिपल करके टू बेल प्लास टू प्लास टू कर लिया है टोटल शिस्टेन कर लिया है फास रो राइट साइट फास रो एक फंदा एसे स्लिप कीजे अब यहां स्रीपर पैटर निस्टा करना है ठागा आगे कीजिए दो फंदा उल्टा एक दो धागा पीछे फिर एक दो तीन चार एक चार फंदा की पीछे से एक फंदा ड्रो करना है फिर आगे की एक दो फंदा सीद इस चार बारत करना है एक फिर एक दो फंदा ड्रो फिर एक दो सीद दो फिर एक फंदा सीधा, तीन, फिर से एक फंदा ड्रो, फिर एक फंदा सीधा, चार एक फंदा को छोल कर यहां से यहां तोक एक रीजन खतम हुआ है, आपको है रिप्र करना है बार बार, यहां से फिर बई रिप्र करना है, धागा आके कीजिए, दो फंदा उल्टा एक दो धागा पीछे फिर चार फंदा के पीछे से एक्स्ट्रा फंदा निकरना है यहांसे एक फंदा एक्स्ट्रा फंदा निकरना है फिर एक फंदा सीधा एक चार बर्ता करना एक फिर एक फंदा सीधा दो फिर एक फंदा एक्स्ट्रा फंदा निकरना है फिर एक फंदा सीधा तीन फिर से एक फंदा एक्स्रा फंदा निकल लाएं फिर एक फंदा सीधा चार एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तक दो डिजन खत्मुआ आए लाश में आपको तीन फंदा बजेगा धागा आगे दो फंदा उल्टा एक दो धागा पीजे एक फंदा सीधा फास रोबी बुनके कॉम्प्लिट कर दिया है आप सेकेंड रो एक फंदा एशे चलिप कीजे आप यहां सेरे पर पैटन इश्रा कर नाए धागा पीजे दो फंदा सीधा एक दो धागा आगे फिरे दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी की साइड से एच चार बारता करना है दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी की साइड से एक फिर से दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी की साइड से दो फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना उल्टिक सार से तीन एक चार एक फंदा को छोर कर यहां से यहां तोक एक डिजेन खतम हो आए आपको ए रिप्र करना है बारबन दो फंदा सीधा एक दो फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्ठी की साइड से चार बारता करना है एक दो तीन चार आपको ए रिप्र करना है धागा पीछे फिर दो फंदा सीधा एक दो धागा आगे फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्ठी की साइड से चार बारता करना है एक, दो, तीन, चार, यहां तक दो डीजन खत्मों आए, लास्ट में आपको तीन भंदा बजेगा, धागा पीजे, दो भंदा सीधा, एक, दो, धागा आगे, एक भंदा उल्ट, सेकेंड रोबी बुन्खे, कॉम्प्रिट कर लिया है, आप थार्ड रो, थार्ड रो एक भंदा एसे स्लिप कीजे, आप यहां से रीपर पैटर निष्टा करना है, यह चार भंदा को पीछे से एक्स्ट्रा भंदा निकलना है, यहां से, फिर ये आगे की एक फंदा को सीधा बुलना है ये चार बारता करना है एक फिर से एक्स्ट्रा फंदा निकलना है फिर एक फंदा सीधा दो फिर एक्स्ट्रा फंदा निकलना है फिर एक फंदा सीधा तीन फिर से एक पार रिप्र करना है एक्स्ट्रा फंदा निकरना है फिर एक फंदा सीधा चार धाका आगे फिर दो फंदा उल्टा एक दो इसे लिप किया फंदा को सोर कर यहां से यहां तक एक डिजन खतम हुआ है आपको एक रिप्र करना है बार बार यहां से फिर वही रिप्र करना है धाका पीछे फिर चार फंदा को पीछे से एक्स्ट्रा फंदा निकरना है यहां से कि फिर ढगी कि एकटना को सीध्या बुनन है इढ़त हो नेहीं से 5 फिर से एक्स्रा पाम्दानीगा ऺड़न फिर एक बंदा सीधा दो फिर से एक्स्रा पंदा निकरना है फिर एक बंदा सीधा तीन फिर एक बंदा सीधा चार धागा आगे दो बंदा उल्टा एक दो यहां तक दो डिजन खत्मों आए लास्ट में आपको तीन फंदा बचेका धागा पीछे ए दो फंदा के पीछे से एक्स्रा पंदा निकरना है फिर एक बंदा सीधा एक फिर एक्स्रा पंदा निकरना है एक फंदा सीधा दो फिर लास्ट का एक फंदा सीधा थार रोबी बु कर लिया है आप फोर एक फंदा एसे स्लिप कीजे फिरे दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की साइड से दो बारता करना है एक फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की साइड से दो ए तीन फंदा बुनने के पाद आप यहां सिर्फिर पैटरनिस्टा करना है धाका पी जे दो फंदा सीधा एक दो धाका आगे फिरे दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की साइड से ए चार बारता करन एक फिर दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी के साइर से दो फिर से दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी के साइर से तीन फिर से दो फंदा को एक फंदा बनानाए उल्टी के साइर से चार ए तीन फंदाको छोर कर यहां से यहां तक एक डिजन खतम हो आए आपको एक रिप्र करना है बारबार दो फंदा सीधा एक तो फिर दो फंदाको एक फंदा बनाना है उल्टी की साइर चे एक चार बारता करना है दो चार आपको एक रिप्र करना है धागा पीछे एहां से फि सीधा एक दो धागा आगे फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की सायर चे चार बारता करना है एक दो तीन चार यहाँ तक दो डीजन खत्म हो आए लास्ट में आपको एक फंदा बचेगा एक फंदा उल्ट फोर रोबी बुनके कंप्लिक कर लिया है आप फीप दरो फीप दरो एक फंदा एसे सिलिप कीजे फिर ये दो फंदा को पीछे से एक्स्ट्रा फंदा निकालना है यहाँ से फिर एक फंदा सीधा ये दो बारता करना है एक फिर एक्स्ट्रा फंदा निकालना है फिर एक फंदा सीधा दो आप यहाँ स्रुपट् अब यहां सेरी पर पैठनिस्ट्रा करना है धागा आगे कीजिए दो फंदा उल्ट एक दो धागा पीछे फिर यह चार फंदा की पीछे चे एक्स्ट्रा फंदा निकरना है यहां से फीर एक फंदा सिधा है यह चार बाढ़क होको करना है फिर से एक्स्ट्रा फंदा निकलना थाद कीछे चाफ्टiked stolen our फिर एक फंदा सिधा है दो फिर एक्स्ट्रा फंदा निकलना है फिर एक फंदा सीधा तीन फिर से एक बार रिप्र करनाए फिर से एक्स्रा फंदा निकारनाए एक फंदा सीधा चार क्thing पाल यहां से हाथ एक ढिजन खतम हुआ आपको एक करणा है यहां से फिर मbourne कर करना है दो व substitution करना है दो फेंदा होड़ेट धाका आगे 1 2 धाका पीहए फिर 3 भंदा के पीछ इसे एक्स्ट्रा फेंदा निकाल ना है फिद एकफड़ा शीद एकट्रा फंद़ निकलना है फिर एकफड़ा सीद दो फिर से च्थ्टा फंदर निकलना है कि एक फंदा सीधा तीन कि फिर एक बार करना है कि एक फंदा सीधा चाल शुब धर रिजन फ़तम होए लास्ट में आपको एक फंदा बचे का एक फंदा सीधा फिपत रोभी बुनके कंप्लिट कर लिया है आप 6 रो, 6 रो एक फंदा इसे स्लिप कीजिए, आप यहां स्लिपर पैटर निष्टा करना है, फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की सायर से, चार बाड़ता करना है, एक, फिर से दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की सायर से, दो, फिर से दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की सायर से, तीन, फिर से दो फंदा को एक फंदा बनाना है उल्टी की सायर से, चार, धागा पीछे, दो फंदा सीध, एक, दो एसलिप के आप खंदागों छोल कर यहां से यहां तक एक डिजन खतम हो आए आपको इरिफ्र कर्नाएं बारवन दो फंदाको एक फंदा बनाने उल्टी की साइड़ चे चार बार्ता करना है दो चार फिर दो फंदा सीधा एक दो आपको ए रिफ्र करना है यहां से फिर वह रिफ्र करना है ठाका आगे दो फंदाको एक फंदा बनाने उल्टी की साइड़ चे एक फिर दो फंदाको एक थाल धागा पीछे दो फंदा सी एक दो यहासे यहां तोक दो रीजन खतम हो आए धागा आगे लास्ट में आपको पांस फंदा बचेगा दो फंद के एक फंदा बनाना उल्टी की साथ जे दो बार्त करना कि दिखिये एक डिजॉसे सिग्स रोजट का एं यह प्लास्ट में मेरे चानल को लायक कॉमेंट से राप सब्सक्रा करना मत भुलियेगा ठैंक यू